चींटी और टिड्डा Aesop की दंतकथाएँ। एक गर्म धूप वाले दिन एक टिड्डा खेतों से गुजर रहा था। वह खुश था और कूदते ही एक गाना गाया। जैसे ही वह थक गया, उसने धूप में एक गर्म चट्टान पर लेटने और बादलों को देखने का फैसला किया। तभी एक चींटी उधर से गुजरी जो अपने घोंसले में मकई की एक बाली ले जाने के लिए बहुत मेहनत कर रही थी। टिड्डा अपने दिन का इतना आनंद ले रहा था कि उसने चींटी को पुकारा, अरे, तुम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? यह एक खूबसूरत दिन है। मेरे साथ धूप का आनंद ले। चींटी ने वापस पुकारा, हमें सर्दियों के लिए भोजन जमा करने की आवश्यकता है। इतने दिनों में ठंड नहीं होगी और हम भूखे रह जाएँगे। टिड्डी ने सोचा कि यह मूर्खतापूर्ण था। क्यों? बहुत सारा खाना है, वह रोया। वह वापस धूप में आलस करने चला गया। चींटी ने अपना सिर हिलाया और काम पर वापस चली गई। अगले दिन फिर से धूप खिली थी और टिड्डे ने नदी के किनारे जाने का फैसला किया। वह एक पत्ते से दूसरे पत्ते पर कुरकुरे ठंडे पानी में घूमता रहा, दुनिया की उसे कोई परवाह नहीं थी। एक बार फिर उसने चींटी को पास से गुजरते देखा। इस बार चींटी एक बड़ा पत्ता ले जा रही थी। टिड्डी ने फिर पुकारा, नमस्कार मित्र, आज फिर इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? आओ छाया में बैठें और नदी की आवाज का आनंद लें। एक बार फिर चींटी ने मना कर दिया। ये सुंदर दिन इतने नहीं है, ग्रासहॉपर। जल्द ही ठंड आएगी। हमें तैयार रहना चाहिए। चींटी अपने काम पर लौट गई। तीसरे दिन जब टिड्डा जागा तो सूरज नहीं चमक रहा था। यह गर्म नहीं था। रात भर सर्दी आ गई थी और जमीन जम गई थी और बर्फ से ढक गई थी। टिड्डा कांप उठा और जब वह खाने के लिए भोजन ढूँढने लगा तो कुछ न पाया। वह भोजन और आश्रय की तलाश में बर्फ में घंटों तक चलता रहा। चलते चलते वह चींटी के घोंसले के पास से गुजरा। अंदर उसने चींटियों को गर्म और खुश देखा और एक स्वादिष्ट दिखने वाला भोजन साझा किया। यह तब था जब वह समझ गया था कि चींटी हमेशा सही थी, सभी दिन धूप नहीं होती। चींटी ने फिर मुड़कर देखा कि टिड्डा ठंड से ठिठुर रहा है और भूखा है।
उसे बेचारे टिड्डे पर दया आ गई। आओ दोस्त, उसने फोन किया। यहाँ कमरा है और भोजन है। मैंने कई मौसमों के लिए पर्याप्त बचत की है। अंदर आओ और खाओ। और इसलिए टिड्डे का चींटी के घर में स्वागत किया गया और चींटी की तैयारियों ने चींटी, उसके परिवार और टिड्डे को गर्म रखा और पूरी सर्दी को लंबे समय तक खिलाया। कहानी का शिक्षण है। आवश्यकता के दिनों के लिए तैयारी करना सबसे अच्छा है।